हमारे समझ में यह नहीं आता है सरकार को चाल करने कि क्या जरूरत है सब्से इंपॉर्टेंड बात है कि एवरेंडे लेन्ड पुलिंग पोलिसी को धरातल पर लाया जाए आभी दिल्ली सरकार के हाथ में जितना लेट करना था वो तो करी दिये आगे फिर पता ने क्या करेंगे केंदर सरकार भी मौन है और आपको लागू करना ही होगा जब तक आफ लागू नहीं करोगे लगातार हम जाग-रुकता वियान करेंगे तरह के गोस्टियों के जरी एक तरह केपने आबाज उठाते रहेंगे। लागू हो जाएगा तो अम्रित काल है और लागू नहीं होगा हमारे लिए तो बिश काल है नमस्कार मैं ब्यूटी के लिए और आप देख रहे हैं जनहीत आवाज अभी हम वजूद है दिल्ली के जनतर मंतर पर और तमाम लोग यहां पर आए हूं है अपनी मांगों को लेकर आम तोर पर यह प्रदेशन धर्ना चलते रहता है लेकिन यह पुरानी एक मांग है जो डेवलप्मेंट को लेकर है लैंड पुलिंग पॉलिसी जो है उसको लेकर क्या कुछ मांगे हैं मैं थोरा सा उसमें सुधार करना चाहूंगा लेंड पॉलिंग पॉलिसी मास्टर प्लान 2021 का अभी भी है लेकिन वो कारगर नहीं हो सका उसमें किसानों के लिए भी और जो मेंबर थे उनकी लिए भी बहुत सारी समस्यां आ गई जब लेंड पॉलिंग पॉलिसी 2013 में आया तो जोनल डेवलप्मेंट के आधार पर आया था और उसमें फियार फोर हंडेट था उसके ही गाइडलाइन थे बहुत सारे उस गाइडलाइन को फॉलो करते हुए हमारे सारे में बड़े उत्साहस से उसमें भाग भागिडाई दिया और उस भागिडारी देने के बाद अगर फियार फोर हंडेट से तू हंडेट हो जाएगा तो अचानक लेंड कोस्त क्या जो कंपोनेंट है वो डबल हो जाएगा जमीन का खर्चा जो है वो दुगुना हो जाएगा तो उसकी पॉइंट नम्मर बन उसके बाद कहा गया कि यह जोनल डेवलप्मेंट नहीं है अ सकता इस तरह की सरते थी और किसान भी जो थे उनको भी समझ में नहीं आ रहा था कि हम इसमें जो पूलिंग हिस्सा लेंगे पांच एकर से जादे वाले जमीन भाग ले सकते हैं उनको तो और भी कंफीजन हो गया ग्रीन डेवलप्मेंट की सपने दिखाए गया थे किसानों को आज तक इंतिजार ही रहे गया यह मैं किसान संसोधित अमेंडेट लेंड पूलिंग पॉलिसी की बात कर रहा हूं साथ में ही ग्रीन डेवलप्मेंट एरिया का दूसरा पार्ट है उसका पॉलिसी भी अटका पड़ा हुआ है यह दोनों पॉलिसी अटके पड़े हैं हम संसाइटी के लोग हैं और किसान जो अभी जो सब कुछ सब कुछ सामने में है वह है अमेंडेट लेंड पॉलिंग पॉलिसी या किसानों का भी भला है स्मार्ट सीटी एक बहुत फ्लक्सिबल पॉलिसी बन गया है इसके लागू होते ही दिल्ली का विकास एक दम करी से चल पड़ेगा जब यह प्रोपोजल इतना पहले आया था सब कुछ ठीक है तो इसे लागों क्यों नहीं किया जार यह अपने आप में तरस्दी है 2013 से लोगों लोग उस्वक्त जान रहे थे कि अब जल्दी से जल्दी हम लोगों ने बहुत जल्दी जल्दी इसमें इसा लिया कि लोग जल्दी जल्दी जमीन खरिक muchos-ke Speaking to its अर्ड़ी देते रहें मेरे हमारे समय में यह यह आता है सर्कार को चाल हमारे से सामानने नागरिक से सरकार को चाल करने की ने क्या जरूरत है हम तो उसके सेवक हैं तर तरिक नहीं नहीं हम तो इस देस के सेवक हैं सरकार फिर सरकार कर क्यों नहीं रही है सरकार पूरी तरह से कन्फ्यूज हो जाती है दिल्ली सरकार नरेंद्र मोदी की सरकार और केजरिवाल की सरकार दोनों कहते हैं कि हम करना चाहते हैं दोजार अठारा के निमंबर से पोटल सुरू हुआ और उसके अंदर भी सारे प्रॉब्लम हो गई मैंने आपको कहा कि 400-200 हो गया किसानों की समस्या आ गई और उसके बाद तो कोरोना का भी आप जानती है किसानों के समस्या अलग अभी तो उसी कोरोना काल में हम लोगों ने लगातार पीछा नहीं फॉलो अप करना चोड़ा नहीं हम डीडिये से लगातार और हम भी किसानों के संगटन भी तरह तरह से हम करते गए आखिर बार-बार बोलने के बाद में वह भी कन्विंस हुए हमारी बात से फिर हमारे जो सुझाओत थे उससे उसको एमेंड किया ग अब हम लोग इंतजार कर रहे थे कब जल्दी आ जाना चाहिए जितनी जल्दी आ जाए बहुत लेट हो रहा है और यह वहां से पहले डीडिये के बोर्ड वागेरा भी लगाए गए थे चोड़ा हुप डीडिये ने केवल बोर्ड देखिए जहां तहां प्लॉट काटने की बनाने की वेवस्था है उस पर कोई नियंत्रन नहीं है वह लगातार होता जा रहा है हम लोग ने चिंता जाहिर की कि आप तो पता नहीं कब करोगे और यह प्लॉट काटना अर्मनाइशन आप रोक नहीं पारे हो इससे पूरा का पूरा सलम हो जाएगा हम लोग ने कहां ल ही है सबसे इंपोर्टेंट बात है कि एक अभी के उपर भेज रहे हैं और हम अमीद करते हैं कि जैसे जमीन पर आएगा तो यह लैंड पुलिंग बहुत फास्ट हो जाएगा केंदर सरकार भी कहती है दिल्ली सरकार भी कहती है करते कुछ नहीं है अभी दिल्ली सरकार के हाथ में जितना लेट करना था वो तो करी दिये आगे पिर पता नहीं क्या करेंगे केंदर सरकार भी मौन है भी मौन है ये क्यों मौन है ये सवाल है और इसी सवाल के लिए तो ये धरना है ये महा पंचायत है ये लगाता डिमोस्टेशन है अब क्या करेंगे क्योंकि आपने देख लिया काफी समय से मौन है सरकार अब क्या करेंगे असर दिखाएंगे इसका 24 में बिलकुल जब तक ये तो हम सीधा सीधा हमारा स्लोगन है महा पंचायत का आप सुन लिए आस्वासन नहीं समाधान एक दम एक लाइन में आस्वासन नहीं समाधान लागू करो रुके हुए काम सारे और आपको लागू करना ही होगा जब तक आप लागू नहीं करोगे लगातार हम जागरुकता वियान टार तुश्टिएगे गोस्तियों के जड़े इत्तुरा पंचाइतों के हमसे अपनी आबाज उठाके रहें ऑनको बुलते रहेंगे आप तरकार सुन्दी नहीं हँ पुर्य दिली लगातार जगाएंगे और देश को घखको और देगे लगातार जगाएंगे नहीं को सब्सक्राइब मामला है दिनि के जडिए यह दिली रास्धानी है दिल्री को जगाएंगे लगातार लगातार जगांगी हम राचनातमक लोग हैं हम क्रिएटीव करस challenge हमको intuitive करने आता है हम लगातार अवार्णेस करते जाएंगे और तब करेंगे जब तक हमको लगूने होगा दिली जागेगा पुरा देश जागेगा क्योंकि दिली का विकास नहीं यह इसमार्ट डिली नहीं यह मॉडल होगा रॉल मॉडल होगा पुरे हिंदुस्तान के लिए दो सपना देख रहे हैं हम विक्सित रास्ट का जो अमरित काल की बा असपास रूपस तो आपने सुना किस तरीके से जो है तमाम किशान जो है अलग-अलग मुद्धे हैं और हर मुद्धों पर एक ही कहना है कि सरकार जो है काम नहीं करती धरातल पर जाकर देखने पर पता चलते हैं कि कुछ काम नहीं हुआ बड़े बड़े-बड़े किये कर दो आप बड़े-बड़े